नमस्कार दोस्तों, मैं रूपमती वर्ते भोपाल से और आपका स्वागत है मेरे चैनल Rupa Greengarden में। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी स्वस्थ होंगे और अच्छे होंगे। जो लोग मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप लोग देख सको। तो दोस्तों आज मैं फिर हाजिर आज हाजिर हूँ एक नया वीडियो नया टॉपिक लेकर। तो दोस्तों आज की वीडियो का टॉपिक है कि फ्री में हम बहुत सारे ढेरों प्लांट कैसे तैयार कर सकते हैं। तो दोस्तों मैंने कुछ प्लांट तैयार किए हैं, तो चलिए आज मैं वही चीज़ आप लोगों के साथ में शेयर करना चाहती हूँ। तो चलिए दोस्तों, और हमारे इन डहेलिया के सुंदर सुंदर प्लांट को, ओ सॉरी कलर को देखिए, बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं, बहुत ही, ये देखिए बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। और ये दोस्तों मैं लास्ट लास्ट में लेके आई हूँ। तो मैं आज आज आप लोगों को बताती हूँ कि फ्री में हम कैसे सेम प्लांट को हम लगा सकते हैं। तो दोस्तों चलिए मैं आप लोगों को पहले दिखाती हूँ कि हमें क्या करना चाहिए। जैसे हमने कोई प्लांट लेके आए हैं, मान लो हमने गेंदा के लेके आए हैं, ये देखिए जैसे हमारी ये ये देखिए ये marigold है और ये जाफरी वैरायटी है दोस्तों। तो मैं क्या करती हूँ कि जैसे ही इसमें फूल स्पेंड हो जाते हैं तो उसको मैं फेंकती नहीं हूँ तोड़कर। मैं क्या करती हूँ, इसको तोड़ के और फिर उसी को मैं डाल देती हूँ। जैसे कैलेंडुला है, मैंने अब भी तोड़ के फेंके हैं, पर अभी क्या है इसके सीड मैच्योर नहीं हुए हैं, इसलिए हम कैलेंडुला के नहीं लगा सकते हैं, लेकिन marigold के हम लगा सकते हैं। जैसे कोई भी फूल हमारा सूख चुका है, जैसे ये देखिए ये एक सूख गया है, ये सूख गया है और कुछ ये मुरझा गया है, तो ऐसे फूल को हमें तोड़ लेना है, इस प्रकार तोड़ लेना है दोस्तों। और फिर क्या करना है कि ये जो पत्तियां गीली रहती है, तब हम अगर तुरंत हम प्लांट डालते हैं, सीड्स डालते हैं, तो हमें क्या करना चाहिए, ये जो पत्तियां हैं इसको हमें तोड़ लेना है। इसको कोई कैंची की मदद से मैं बताती हूँ, मैं इसको काट लेती हूँ। तो दे, देखिए दोस्तों, इसकी जो हमने जो पत्तियां हैं इसको रिमूव कर दिया है। और इसके पहले आप जब फूल तोड़ते हो तो मैच्योर फूल तोड़ो। कैसे पता चलेगा कि इसके सीड्स पक गए हैं, तो आप इसी में से जैसे फूल लगा हुआ है और ऐसे ये नीचे से थोड़ा सा आप इसको थोड़ा सा अंगूठा से ऐसे थोड़ा सा फाड़ के देख लीजिए ऐसा खोल कर तो जब ये काला दिख जाए, एकदम बिल्कुल काले आपको दिखे, तभी तोड़ना है। ये सीड से पक गए हैं, मैच्योर हो गए हैं तो ये वाला फूल हम तोड़ सकते हैं गीले में ही। ये देखिए इसके सीड्स मैच्योर हो गए हैं और ये हमने तोड़ा है, ये भी हमने देख के तोड़ा है। ये देखिए इसके सीड्स मैच्योर हो गए हैं। जब ये काले हो जाते हैं तो सोचो कि पक गए हैं, फिर हम इनको तोड़ लेंगे और फिर हम इसको सारे सीड्स को निकाल लेंगे ये इस प्रकार। ये देखिए, क्योंकि दोस्तों अगर हमें तुरंत डालना है तो जो ऊपर की जो पत्तियाँ हैं फूलों की उसको काटना ही पड़ेगा, नहीं तो ये जो पत्तियाँ ऊपर की होती है ये फंगस रिएक्ट करती है, फिर हमारा प्लांट उगेगा नहीं। अगर ये पत्तियाँ रहेगी तो इसमें फंगस लगेगा। इस प्रकार हमें कर लेना है ये सीड्स को, ये पत्ती हटाकर सिंगल इस प्रकार लेना है। ये देखिए, ये इस प्रकार हम डालेंगे तो तुरंत हमारा प्लांट लग जाएगा। एक हफ्ते में, एक हफ्ते से पहले ही उग उग जाता है। और या तो आपको दोस्तों बाद में लगाना है, पत्तियाँ सहित लगाना है, तो फिर आप इसको सुखा लीजिए। ये देखिए दोस्तों, ये पत्ती सहित है और ये मैं सुखा रही हूँ, लेकिन तुरंत हमें तैयार करना है तो तुरंत हम कैसे करते हैं। और मैंने इसमें नाम भी लिख दिया है कि ये कौन सा वाला है ताकि हम भूले नहीं। तो इनको हमने अभी फूल तोड़ा है और हम इसको लगा देंगे। चलिए, तो हम कोई भी गमले में लगाएंगे दोस्तों, तो गमले में हम इस प्रकार साधारण कोई कोई मेहनत का काम नहीं है दोस्तों, इस प्रकार हम ऐसे फैला देंगे और ऊपर से इसको पतली लेयर पतली लेयर से हम मिट्टी से ढक देंगे इस प्रकार। तो दोस्तों ये दो चार दिन में उग जाएंगे। ऐसे ही मैंने किया है दोस्तों। ये देखिए, इसी से आगे ये रखा है मेरा गमला और ये मैंने इसमें ये रेड कलर के फूल हैं तो जाफरी वैरायटी के हैं, तो ये मैंने डाल दिए। तो देखिए कितने सारे फूल हो प्लांट हो गए हैं दोस्तों। ये रेड कलर के हैं और मैं बताऊं सारे मैंने डाले हैं फ्री में। ये देखिए, ये वाइट वाले हैं। ये वाइट वाले को भी मैं मात्र तीन प्लांट लाई थी और मैंने फूल तोड़ के तुरंत के तुरंत डाल दिए। तो ये देखिए इतने सारे हो गए। ये मेरे ग्लोइडिया का प्लांट है, उसी में मैंने डाल दिया है। तो ये देखिए दोस्तों कितने सारे वाइट कलर के हो गए हैं और फ्री, कोई कॉस्ट नहीं है इसका। इसी प्रकार देखिए दोस्तों, ये भी मैंने डाले हैं, ये भी एक जाफरी वैरायटी के हैं, तो इसमें भी देखिए कितने उग गए हैं। और ये देखिए दोस्तों, ये भी मैंने इसके पहले मैंने ऐसे फैला दिए थे, तो ये इतने हो गए। और इसमें देखिए फ्लावरिंग भी चालू हो गई है वाइट कलर में।
और ये देखिए दोस्तों, ये एकदम पीला कलर है दोस्तों, हल्दी कलर जो बोलते हैं, ये इस, ये जो सरसों का फूल का है ना, इसी कलर का है दोस्तों ये वाला। और इसी के बाजू में एक मैंने बाल्टी में ये लगाए हैं, ये भी अच्छे से हो गए हैं। और ये बड़ा वाला ऑरेंज कलर का है, ऑरेंज टाइप में, मतलब हल्दी जैसे ही है ऑरेंज में। और ये देखिए दोस्तों, ये भी सारे मेरे पौधे हैं, ये मैंने ऐसे ही करके फूल ऐसे फैला दिए थे गमलों में, तो ये फूल सारे हो गए। और अब मैंने निकाल के इसकी रिपोर्टिंग कर दी दोस्तों। ये देखिए, ये सारे मेरे फ्री के प्लांट है दोस्तों, इसमें तो फ्लावरिंग चालू हो गई, ये फ्री के हैं, एक भी पैसा नहीं लगा है। ऐसे ही फूल तोड़ के मैंने तुरंत के तुरंत डाल दिए हैं। लेकिन देखना ये है कि मेचर फूल लेना है आपको। तो दोस्तों इसी में से मैं आप लोगों को लगा के भी बताती हूँ कि इसको हम कैसे लगाएं। तो दोस्तों सबसे पहले आप मिट्टी गीला कर लीजिए, क्योंकि अगर मिट्टी को हम गीला नहीं करेंगे तो इसकी जड़ें टूट जाएगी दोस्तों, अच्छे से निकलेगा नहीं। तो आप पहले इसमें पानी डाल लीजिए ये गमले में। तो मैंने रात में ही डाला है इस गमले में पानी। तो मैं ये एक प्लांट निकाल के बताती हूँ कितनी आराम से निकल सकता, निकल जाता है। तो ये देखिए, ये यहाँ से बाकी बहुत सारे प्लांट मैंने लगा दिए हैं, लेकिन अभी मैं फिर आप लोगों को लगा के बता रही हूँ। तो यहाँ से बिल्कुल हल्के हाथ से ऐसे पुश करके हमें निकाल लेना, बहुत ही आराम से। ये देखिए, ये निकल गया है, ये मिट्टी सहित निकला है और इसकी जड़ें भी हैं, इसकी जड़ें को कोई नुकसान नहीं होगा। ये देखिए, इस प्रकार आप पहले पानी डाल लीजिए, फिर निकालिए। और मिट्टी इसके लिए कैसे तैयार करें, तो ये देखिए दोस्तों, मिट्टी, ये मिट्टी हमें बिल्कुल कोई fertilizer नहीं डालना। जब हम जड़े वाले जो प्लांट लगाते हैं, तो पौधे जो लगाते हैं, उसमें हमें कोई fertilizer नहीं डालना है। बस आप फंजीसाइड का उपयोग कीजिए और रेत का, बाकी fertilizer कुछ नहीं डालना है इसमें। नीम खली मैंने मिलाई है और थोड़ी सी रिवर सेंट मिलाई है ताकि मिट्टी पोरस हो जाए, बस इतना मिलाया है। और खाद कुछ नहीं मिलाया, क्योंकि दोस्तों अगर हम खाद मिलाएंगे तो ये जो जड़ें दिख रही है, ये छोटी-छोटी सी जड़ें हैं, डायरेक्ट संपर्क होगा fertilizer का, तो ये जल सकती है। और जो गेंदे का प्लांट होता है उसमें तो बहुत जल्दी जल जाता है, तो ज़्यादा fertilizer, fertilizer नहीं डालेंगे। तो हम इस ग्रो बैग में, पहले हम ग्रो बैग में लगाएंगे, उसके बाद में हम फिर आठ दिन के बाद में, पंद्रह दिन के बाद में हम जब गोबर खाद पूरी अच्छे से मिट्टी बनाएंगे, सभी हिस्सा डालेंगे, तब हम इसको वो करेंगे। तो दोस्तों हम इसमें ग्रो बैग में ये भर लेते हैं, आधा हम भर लेते हैं, पहले बताती हूँ मैं भर के।
तो दोस्तों ये मिट्टी हमने आधी पील कर ली हमने। और फिर क्या करेंगे, हमारा जो प्लांट है उसको हम इसे कर देंगे। मैं एक हाथ से कर नहीं पा रही हूँ, तो इसको हम ऐसे बिठा देंगे और फिर ऊपर से हम आधे से मिट्टी डाल देंगे इस प्रकार। मैं करके बताती हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, हमने इस प्रकार इसको लगा दिया है। फिर हम क्या करेंगे कि इसको छाँव वाली जगह में रखकर, तो यहाँ पर धूप नहीं आती है दोस्तों, तो यहाँ पर हम पानी डाल देंगे। पहली बार हम इतना डालेंगे पूरी मिट्टी गीली हो जाना चाहिए, क्योंकि मिट्टी हमारी सूखी है। तो फर्स्ट टाइम इतना डालो कि ये जो ग्रो बैग है उससे पूरा पानी निकल जाए। इस प्रकार को गीला करेंगे हम पहली बार में। और फिर हम इसको ऐसी जगह में रख देंगे जहाँ पर इसमें डायरेक्ट धूप ना पड़े। मतलब कम से कम अभी सर्दी है तो आप 24 घंटा ऐसी जगह में रख दो या दो दिन रख दो कि एकदम ब्राइट लाइट आए और हल्की फुल्की सुबह की धूप आ जाए या शाम की धूप आ जाए, ऐसी जगह में रखोगे। और उसके बाद में तीन चार दिन के बाद में आप इसको डायरेक्ट सनलाइट में रख सकते हैं। तो इस प्रकार हमारे फ्री के इतने सारे प्लांट तैयार हो गए हैं दोस्तों। ये देखिए बहुत सारे प्लांट तैयार कर लिए हैं मैंने, तो आप भी इस प्रकार कर सकते हैं। तो वीडियो में इतना ही। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। दोस्तों कमेंट्स करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।